नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। और आप सभी को बता दूं मैं कि जैसे कि पीजी की एडमिशन की प्रोसेस शुरू हो चुकी है, तो आपको बता दें Marwari College Ranchi में जो है आपका नॉन वोकेशनल जो कोर्सेस हैं उनके लिए आपका एडमिशन के लिए डेट निकल चुका है। आपका फॉर्म फिलअप जो है 22 से स्टार्ट हो रहा है, 22 नवंबर से, और लास्ट डेट जो है फॉर्म फिलअप करने का वो है आपका 10 दिसंबर। 10 दिसंबर तक आप फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद में अगर आपको अप्लाई करने का टाइम नहीं दिया जाएगा तो पहले फॉर्म को आप फिलअप कर लें। फॉर्म का फिलअप कहाँ से हो रहा है? चांसलर पोर्टल से हो रहा है, जो मैं आपको अंत तक वीडियो में बताया हूँ किस तरह से कर सकते हैं पूरा प्रोसेस को। आप अंत तक वीडियो में बने रहेंगे तो आपका चांसलर पोर्टल से आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। और आपको बता देना चाहेंगे ये चांसलर पोर्टल से आप फॉर्म फिलअप कीजिए, उसके बाद में उसका मेरिट लिस्ट निकलती है, उसके बाद में एडमिशन होता है। तो इसका प्रोसेस मैं आगे आपको बताया हूँ, डिटेल के साथ में बताया हूँ कब कब आपका लिस्ट निकलेगा, कब कब एडमिशन ले सकते हैं। और आपको बता दें जैसे कि बी ए, बी एस सी और B com sorry pass out जो हो चुके हैं और मास्टर्स करना चाहते हैं, जैसे कि M A, M com, M S C जो भी करना चाहते हैं मास्टर डिग्री, वो उसके लिए फॉर्म निकल चुकी है। 10 तक लास्ट डेट है, चांसलर पोर्टल से आप लोगों को करनी है। अब चांसलर पोर्टल से फॉर्म को फिलअप कर लीजिए। मारवाड़ी कॉलेज की भी वहीं से होगी और नॉन वोकेशनल की है उसका वेबसाइट से हो रहा है। तो आप अंत तक वीडियो में बने रहिए, आप पूरे वीडियो को देखिए, आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। और डैम करके मतलब कि एक मैसेज करके मेरे को ज़रूर बताना कि आपको किस रिगार्डिंग और भी वीडियो चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद और अंत तक वीडियो में देखते रहिए आप। तो दोस्तों ये रहा नोटिफिकेशन जो Marwari College Ranchi की ओर से निकल करके आई है। आपको बता दें इसमें डायरेक्टली लिखा हुआ है पीजी, M.A, M.Sc और M.Com के जो स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहते हैं 21 से लेकर सेशन 2023 तक का, वो अपना एडमिशन के लिए फॉर्म फिलअप कर लें। और वो कहाँ से करेंगे? वो चांसलर पोर्टल से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो फॉर्म फिलअप करने का जो डेट आपको दिया गया 22 तारीख से जो स्टार्टिंग है और लास्ट डेट है दस बारह, दस दिसंबर तक है। वहीं आपको फर्स्ट लिस्ट का डेट दिया गया है 14 दिसंबर। वहीं सेकेंड लिस्ट के, फर्स्ट लिस्ट के एडमिशन डेट जो है 21 दिसंबर तक की होगी। वहीं सेकेंड लिस्ट जो रहेगा, अगर सीट वैकेंट रहती है तो 24 दिसंबर को निकलेगी उसकी सेकेंड लिस्ट, और उसका लास्ट डेट ऑफ एडमिशन जो होगा वो 30 दिसंबर तक होगा। और एडमिशन अगर सीट खाली रहती है तो एडमिशन और भी आगे होगी, अन्यथा एडमिशन को वहीं पे क्लोज कर दिया जाएगा। तो जो M.A, M.Sc और M.Com में जो स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहते थे वो पीजी डिपार्टमेंट में वो अपना फॉर्म को जल्द से जल्द फिलअप कर दे चांसलर पोर्टल पे जा कर के। अभी मैं दिखा रहा हूँ आपको चांसलर पोर्टल में जा कर के फॉर्म कैसे भरना है।
तो दोस्तों ये रहा जो आपको Chancellor portal का वेबसाइट दिख रहा है। आपको सर्च करना है Jharkhand university dot university dot N I C dot in, जिसको हम लोग Chancellor portal भी बोलते हैं। आप Chancellor portal डायरेक्टली सर्च कर सकते हो, इसमें से ये वेबसाइट खुल जाएगी। जैसे ही आप वेबसाइट पे आते हो, देखिए यहाँ पे लॉगिन सेक्शन दिया हुआ है, इसमें अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड को आपको डालना है। उसके बाद एक कैप्चा आएगा, कैप्चा को डालेंगे और लॉगिन यहाँ, लॉगिन here, login कर लीजिए यहाँ से। जैसे ही आप लॉगिन करते हैं आपका आगे का प्रोसेस होगा। जैसे ही आप कैप्चा डालते हैं और लॉगिन करते हैं आपका लॉगिन होगा। इस तरह का पोर्टल आपका खुल जाएगा। जैसे ही आप पोर्टल खोलते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो आपका दिया हुआ है पूरा सेक्शन, तो एडमिशन फॉर्म जो यहाँ दिया हुआ है, देखिए फिल एडमिशन फॉर्म, इसमें आपको जाना है, इस पर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं एक फॉर्म खुल जाएगी, जो फॉर्म को आपको फिलअप करना है। फॉर्म को अच्छे से फिलअप कीजिएगा, अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। फॉर्म को अच्छे से फिलअप कीजिएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, जैसे ही फॉर्म को अच्छे से फिलअप करते हैं, वहाँ पीजी और यूजी किसके लिए आप एडमिशन के लिए फॉर्म भर रहे हो, इसमें आपका डिटेल देख लीजिएगा। यूजी के लिए नहीं भरिएगा, यहाँ पीजी लिखा हुआ होना चाहिए कोर्स में, ठीक है। तो पहला इन्फॉर्मेशन सेक्शन है, आपको इन्फॉर्मेशन देना है। सेकेंड में आपका जो आएगा, सेकेंड में एकेडमिक इन्फॉर्मेशन आएगा, आपको एकेडमिक के बारे में डालना है। फिर अप्लाई डिसिप्लिन, मतलब कि आपका जो आ, कौन सा कॉलेज है, कॉलेज के बारे में सिलेक्शन, सब्जेक्ट के बारे में सिलेक्शन। वहीं उसके बाद बता दें पेमेंट सेक्शन, उसके बाद में आपको पेमेंट करना होगा, जो इसके चार्जेस हैं, चार्ज को पे करेंगे, उसके बाद सबमिट करेंगे तो आपका फॉर्म यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। ये रहा प्रोसेस, इसके थ्रू से आप Chancellor portal के थ्रू से आप इसमें अपना एडमिशन ले सकते हैं। तो जल्द से जल्द अपना नामांकन करवा लीजिए। मारवाड़ी कॉलेज का फॉर्म निकल चुका है, यहीं से मारवाड़ी कॉलेज की फॉर्म होगी, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।